हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश और आप सभी का फिर से मेरे कड़ों पे स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप एक जियो रिटेलर हो तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, साथ ही साथ हेल्पफुल और नॉलेजफुल भी होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आज के वीडियो के जरिए मैं आपको यहाँ पर जो है बायोमेट्रिक प्रोसेस के जरिए यहाँ पर जियो का नया सिम चालू करने का प्रोसेस बताऊँगा। तो वीडियो पर बने रहना और वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को फटाफट लाइक करके चैनल को बिल्कुल ही फ्री में सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बिल्कुल भी ऑल पर प्रेस कर देना, ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल पाए और आप इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो यहाँ पर रोजाना देख पाओ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो आपको यहाँ पर थ्री लाइन के ऑप्शन पे टैप करना है और जियो डिजिटल केवाईसी के ऑप्शन पे टैप करके यहाँ पर आपको और यहाँ पर आपको मोबाइलिटी को सिलेक्ट करके डन पे टैप कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे डन पे टैप करोगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। जैसा कि आप देख सकते हो तो यहाँ पर जो है आपको एजेंट का आधार ई केवाईसी करना है, तो उसके लिए यहाँ पर I accept continue पे टैप करना है और यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक एजेंट का ले लेना है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक ले लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे बायोमेट्रिक लोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेस लेगा, थोड़ा देर वेट कर लेना है, बायोमेट्रिक सक्सेसफुल हो जाएगा यहाँ पर सबमिट। फिर उसके बाद यहाँ पर I accept continue पे करना है और उसके बाद आपके सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर जो है आपको आधार कार्ड का जो बारह डिजिट नंबर होता है वो यहाँ पर आधार कार्ड का कस्टमर का डाल देना है नंबर को, और कस्टमर के पास आधार नंबर नहीं है तो आप यहाँ पे वर्चुअल आईडी नंबर आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर चलिए मैं आधार कार्ड का बारह डिजिट नंबर डाल देता हूँ और यहाँ पर आपसे मांगा जा रहा है तो यहाँ पर नीचे आप नो पे टैप करोगे। यहाँ पर कस्टमर अगर विकलांग नहीं है तो नो पे टैप करोगे, अगर विकलांग है तो आप यहाँ पे यस पे टैप कर सकते हो। तो मेरा जो कस्टमर है वो विकलांग नहीं है तो मैं नो पे टैप करता हूँ। और उसके बाद मैं आपको यहाँ पर जो है नीचे मांगा जाएगा कस्टमर का लाइव फोटो, तो आपको यहाँ पर कस्टमर का लाइव फोटो लेना है। कस्टमर का लाइव फोटो लेते वक्त आपको ये बात को ध्यान देना है कि कस्टमर का जो आप फोटो लोगे उसका पीछे बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए, नहीं तो आप जो यहाँ पर नया सिम चालू कर रहे हो या फिर आप यहाँ पे एमएनपी पोर्ट कर रहे हो वो यहाँ पर रिजेक्ट हो सकता है। तो उसके लिए चलिए मैं आपको यहाँ पर लाइव प्रूफ यहाँ पर बताता हूँ कि कैसे आप यहाँ पे कस्टमर का लाइव फोटो लोगे। लाइव फोटो लेने के लिए यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर प्लस वाला आइकन देखने को मिल रहा होगा, तो यहाँ पर प्लस वाला आइकन पर टैप करना है और यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से यहाँ पर कस्टमर का फोटो लेना है। कस्टमर का जो गोल सर्कल है फोटो के साथ वो आपको ग्रीन हो जाएगा, तभी आप यहाँ पे फोटो को टैप करोगे, नहीं तो रेड सर्कल आता है तो वो फोटो टैप नहीं होगा। फोटो को टैप करने के बाद आपको यहाँ पर क्रॉस पे टैप करना है और I accept continue पे टैप कर देना है। I accept continue पे टैप करोगे तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा वेट लेगा, थोड़ा सा प्रोसेस यहाँ पर लेगा, तो थोड़ा देर वेट करना है। और जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। थोड़ा देर वेट कर लेंगे क्योंकि हमारा जो नेट थोड़ा थोड़ा स्लो है। और यहाँ पर जो है I accept continue पे टैप करना है दोबारा से, और यहाँ पर आपको फिंगर जो बायोमेट्रिक होता है वो यहाँ पर आपको कस्टमर का ले लेना है। बायोमेट्रिक यहाँ पर लोगे तो यहाँ पर कस्टमर ई के वाई सी यहाँ पर आपको जो है प्रोसेस देखने को मिलेगा। और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा और वेट करोगे, जैसे ही ये कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ पर जो है आपको सक्सेसफुली सबमिट का यहाँ पर देखने को मिलेगा ऑप्शन। जैसा कि आप देख सकते हो कस्टमर आधार ई के वाई सी सक्सेसफुली सबमिट। यहाँ पर फिर थोड़ा सा वेट यहाँ पर आपसे कहा जाएगा प्लीज़ वेट करके, तो यहाँ पर थोड़ा देर और वेट करना है और इसके बाद I accept continue पे टैप करना है। आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। यहाँ पर जो है कस्टमर का नाम, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, उसका फादर नेम यहाँ पर आ जाएगा ऑटोमेटिक फिल होकर। अगर नहीं आता है तो आप यहाँ पे फिल कर लोगे। यहाँ पर नीचे आपसे मांगा जाएगा कस्टमर अल्टरनेट नंबर, तो कस्टमर का अल्टरनेट नंबर डाल दोगे। नीचे आपसे ईमेल आईडी मांगा जाएगा तो ईमेल आईडी डाल दोगे। और यहाँ पर जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पे यहाँ पर आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे टैप करोगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। यहाँ पर आपको जो है टैरिफ प्लान यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो टैरिफ प्लान आप यहाँ पे कस्टमर को देना चाहते हो वो टैरिफ प्लान को यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं एक टैरिफ प्लान को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर one two three four five और सिक्स यहाँ पर डाल देना है। जैसे यहाँ पे यहाँ पे one two three four five six डालोगे, यहाँ पर ओके पे टैप करना है। और यहाँ पर जो है आपको नीचे क्यू आर कोड स्कैनर देखने को मिलेगा, तो क्यू आर कोड स्कैनर पे आपको यहाँ पर एक बार टैप करना है। और यहाँ पर जो सिम कार्ड का जो पीछे क्यू आर कोड स्कैनर होता है वो यहाँ पर आपको सही तरीके से कुछ इस प्रकार से यहाँ पर स्कैन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे स्कैन करोगे तो यहाँ पर जो है कस्टमर का सिम कार्ड का जो नंबर होता है ट्वेंटी डिजिट वो नंबर आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा और ई एम आई नंबर आ जाएगा। आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे नो पे टैप करना है और आपको नेक्स्ट पे टैप कर देना। नेक्स्ट पे टैप करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पर आपको डिटेल वेरीफाई बाय कस्टमर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको टिक करना है और यहाँ पर आपको प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। तो यहाँ पर I accept continue करना है और यहाँ पर आपको एजेंट का बायोमेट्रिक ले लेना है, यानी कि आपको फिंगर टिपवा देना है एजेंट का। टिप पाते ही यहाँ पर जो है एजेंट का वेरिफिकेशन हो जाएगा बायोमेट्रिक, आपको यहाँ पर प्रोसीड करना है और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर I accept continue करना है दोबारा से यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है आपको कस्टमर का सिम नंबर यहाँ पर आपको से मांगा जाएगा, तो पीछे का आपको जो है लास्ट फाइव डिजिट नंबर आपको यहाँ पर सिम का फाइव डिजिट नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है। पीछे का एक डिजिट आप नंबर छोड़ दोगे और एक डिजिट नंबर छोड़ के आपको जो है पीछे का लास्ट फाइव डिजिट नंबर डाल के I accept continue करना है। I accept continue करने के बाद आपको जो है यहाँ पर कस्टमर का जो बायोमेट्रिक होता है वो यहाँ पर आपको ले लेना है। बायोमेट्रिक लेते ही आपको यहाँ पर जो है कस्टमर का फिंगर यहाँ पर स्कैन लेना शुरू हो जाएगा और यहाँ पर जो है कस्टमर का थंब सक्सेसफुली यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। थंब सक्सेसफुली अपलोड होते ही यहाँ पर जो है आपको बैक कर देना है। बैक करते ही यहाँ पर जो है कस्टमर का डॉक्यूमेंट अपलोड होना शुरू हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। तो यहाँ पर जो है थोड़ा देर वेट कर लेना है। जैसे ही यहाँ पर वेट करते हो तो आपके सामने जो है नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है कैश के ऑप्शन पे टैप करना है और यहाँ पर कस्टमर का पेमेंट को डन कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे कस्टमर का पेमेंट डन करते हो तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा प्रोसेस लेगा, जैसा कि आप देख सकते हो। थोड़ा देर वेट कर लोगे, जैसा ही ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो आप जो है यहाँ पर कस्टमर का डॉक्यूमेंट को अपलोड कर पाओगे, जैसा कि आप देख सकते हो।
तो फ्रेंड्स आज का हमारे वीडियो को कैसा लगा है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस वीडियो को कभी कभी लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, खास करके यहाँ पर जो जियो के न्यू रिटेलर हैं उनके साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आपको वीडियो से रिलेटिव किसी प्रकार का सवाल या सुझाव हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जो भी प्रॉब्लम जो भी डाउट हो उसे आप यहाँ पे क्लियर कर सकते हो। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को फटाफट लाइक करके चैनल को बिल्कुल ही फ्री में सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन को भी ऑल पर प्रेस कर देना ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल पाए और आप इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो यहाँ पर रोजाना देख पाओ। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए वीडियो इतना ही, फिर मिलता है किसी नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और जय हिंद।